जय हिंद दोस्तों। तो आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर हमें कोई भी क्वेश्चन दिया गया हो और अगर उसमें PH मान पूछता है तो उसे हम लोग कैसे निकालेंगे। तो यहाँ पर हम लोग PH मान के फार्मूला को सीखेंगे, इसके साथ साथ हम लोग उस पर थोड़ा सा न्यूमेरिकल भी करेंगे। तो आइए इसको स्टार्ट करने से पहले ये जान लेते हैं कि PH मान होता क्या है। तो जो हमारा PH मान होता है वह किसी भी विलयन के अम्लीय या क्षारीय प्रकृति को दर्शाता है और इसका परिभाषा होता है किसी भी विलयन के सांद्रता में उपस्थित लघुगणक के मान को PH मान कहते हैं। PH मान के द्वारा हम लोग किसी भी विलयन के अम्लीय व क्षारीय प्रकृति को ज्ञात करते हैं। तो आइए हम लोग PH मान के सूत्र को लिखते हैं, जो हमें इस सूत्र के द्वारा हमें न्यूमेरिकल को लगाना है। इस सूत्र को आइए हम लोग लिखते हैं। तो PH मान निकालने का जो पहला सूत्र होता है वह होता है minus log H plus ion, क्योंकि यहाँ पर उसका परिभाषा क्या था, लघुगणक के आयनों के सांद्रता के व्युत्क्रम को PH मान कहते हैं। तो यहाँ पर लघुगणक हमारा क्या होता है, लॉग होता है। तो लघुगणक हिंदी होता है और लॉग हमारा क्या होता है, इसका साइन होता है मैथ में लिखने का। और हमारा एक फार्मूला होता है दूसरा PH मान निकालने का। अगर हमें नहीं, अगर हमें H plus का मान निकालना हो तो इसके लिए सूत्र होता है H plus गुणे OH माइनस बराबर दस की घात माइनस चौदह। ये फार्मूला होते हैं। इन्हीं दोनों फार्मूला के आधार पर हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यह फार्मूला, इसमें लाग क्या है, लघुगणक है, H क्या है, H plus सांद्रता है, इसमें H plus है, OH हाइड्रोक्सी आयन है और यहाँ पर उसका मान है दस की घात माइनस चौदह। तो आइए अब हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं।
तो दोस्तों
यहाँ पर PH मान के कुछ क्वेश्चन है, आइए हम लोग इसे सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किसी विलयन के H plus का सांद्रण दस की घात माइनस पांच एम है तो उसका PH मान बताइए। तो आइए हम लोग इसके PH मान को लिखते हैं। तो यहाँ पर आंसर पहला हो जाएगा, आंसर पहला क्या दिया है, H plus का सांद्रण कितना है, दस की घात माइनस पांच एम है। कितना है, दस की घात माइनस पांच एम है। तो हमारा सूत्र क्या होता है PH का, तो होता है PH बराबर minus log H plus ion, H plus ion. तो यहाँ पर देखिए अब इसका हम लोग मान लिखेंगे PH बराबर माइनस लाग और H plus का यहाँ पर मान रखेंगे तो हो जाएगा दस की घात माइनस पांच। अब आप लोग एक सूत्र याद रखिए, अगर जब हम लोग वैद्युत रसायन में नेनस के समीकरण को हल करेंगे तब पर भी यहाँ पर लाग का फार्मूला लगेगा और प्रायः मैथ में लाग का फार्मूला लगता भी है। लाग जैसे मान लीजिए यह है माइनस लाग m के घात n होता है। तो यहाँ पर जो घात होता है ना, हमेशा क्वेश्चन को सॉल्व करते समय यह सामने आ जाता है, माइनस एन लॉग यम, यही इसका फार्मूला होता है। तो हम लोग इसी फार्मूले का यूज यहाँ पर करेंगे। यहाँ पर क्या है, मान लीजिए लॉग यम की घात एन, यम की घात एन, यहाँ पर यम, यम मान लीजिए 10 है, मान रहे हैं ना, अभी तो कुछ कर नहीं रहे हैं, यम यहाँ पर हो गया 10, एन हो गया माइनस पांच, तो आप एन आगे आ जाता है वहां पर, तो इसी प्रकार से माइनस पांच यहाँ पर आगे आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, PH बराबर माइनस गुणे माइनस पांच, फिर यहाँ पर कितना हो जाएगा लॉग टेन, और आप लोग जानते हैं लॉग टेन की घात वन और लॉग टेन का मान कितना होता है, एक होता है। तो यहाँ पर PH बराबर कितना हो जाएगा, माइनस माइनस यहाँ पे प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा फाइव गुणे वन, तो यहाँ पर हो जाएगा PH मान बराबर पांच। तो पहला क्वेश्चन का आंसर कितना आ गया, PH बराबर पांच। इसी प्रकार से क्वेश्चन को इसमें सॉल्व करते हैं। देखिए दोस्तों कितना ही बेहतरीन ढंग से सॉल्व हो रहा है। अगर आपको समझ में आ रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करते चलिए, साथ साथ में सब्सक्राइब भी कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए ताकि जो आपके दोस्त हैं वो लोग भी PH मान आसानी से निकालना सीख जाएं। तो आइए अब हम लोग दूसरे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। हमारा यहाँ पर होगा आंसर दूसरा। तो इसमें क्या दिया है, किसी विलयन के H plus का सांद्रण 0.1 यम हो तो इसका PH मान बताइए। यहाँ पर H plus का मान कितना दिया है, 0.1 यम, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पर H plus का मान दिया है 0.1 यम, और क्या पूछा है, PH मान पूछा है। तो PH मान का फार्मूला क्या होता है, PH मान बराबर माइनस लॉग H plus. तो दोस्तों इतना हो गया। अब देखिए हम लोग इसे सॉल्व कैसे करेंगे। यहाँ पर हो जाएगा PH बराबर माइनस लॉग, अब H का मान रखेंगे 0.1, 0.1, इसे हम लोग ऐसे कर सकते हैं 0.1 का बटा 1 ना। फिर इसके बाद अब इसे देखिए यहाँ पर दशमलव को हटा करके एक नीचे जीरो बढ़ा सकते हैं, दशमलव को हटाने के लिए एक जीरो नीचे बढ़ा सकते हैं। तो नेक्स्ट क्या हो जाएगा, PH बराबर हो जाएगा माइनस लॉग, यहाँ पर हो जाएगा एक बटा दस। क्योंकि देखिए हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें घात लाना है, यहाँ पर घात लाना है, नहीं तो हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। इसके लिए घात को लाने के लिए यह सब प्रक्रम हम लोग कर रहे हैं। अब नेक्स्ट क्या हो जाएगा, PH बराबर हो जाएगा माइनस लॉग, अब यहाँ पर देखिए यह एक बटा दस है, दस ऊपर जाएगा तो हो जाएगा दस की घात माइनस वन, हमें जिस प्रकार से इसे बनाना था लाग यम की घात एन के फॉर्म में हमने बना लिया लाग यम की घात एन के फॉर्म में। अब यह क्या करेगा, माइनस वन आगे चला जाएगा तो हो जाएगा PH बराबर माइनस पहले से ही है गुणा माइनस वन का हो रहा है इंटू लाग टेन। अब लाग टेन का मान वन होता है तो यहाँ पर PH बराबर माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो हो जाएगा वन गुणे वन, तो PH बराबर कितना हो जाएगा वन। तो इस दूसरे क्वेश्चन का जो आंसर आया हुआ कितना आ गया वन। देखिए दोस्तों कितने आसानी से निकला। अगर ऐसा सवाल दिया है ना तो आप लोगों को समझ में अगर आया होगा तो आप लोग आसानी से उस सवाल को सॉल्व कर ले जाएंगे। अब गाइस यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो तीसरा वाला है थोड़ा सा चेंज है। क्या है, किसी विलयन के OH माइनस का सांद्रण दस की घात माइनस आठ है तो pH का मान बताइए। तो pH का फार्मूला यह है, pH में हमें H plus ion चाहिए और इसमें OH माइनस दिया है, तो इसके लिए पहले हम लोग यहाँ से H plus ion का मान निकालेंगे, फिर इसके बाद यहाँ पर रखेंगे तो हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आंसर तीसरा इस प्रकार से होगा। देखिए यहाँ पर क्या दिया है, OH माइनस का मान दिया है दस की घात माइनस आठ, OH माइनस का दिया है दस की घात माइनस आठ एम दिया है। तो अब हम लोग इस फार्मूला को अप्लाई करेंगे। तो यह फार्मूला क्या है, H plus गुणे OH माइनस बराबर दस की घात माइनस चौदह। तो अब यहाँ पर H plus का मान निकालना है तो इसको उधर भेज देंगे तो हो जाएगा दस की घात माइनस चौदह बटा OH माइनस। तो यहाँ पर हो जाएगा H plus बराबर दस की घात माइनस चौदह पूरे का बटा, अब OH का मान कितना है दस की घात माइनस आठ है, तो यहाँ पर दस की घात माइनस आठ रखेंगे। अब यहाँ माइनस आठ को ऊपर ले जाएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा H plus बराबर दस की घात माइनस चौदह प्लस आठ। तो माइनस चौदह में से आठ को घटाएंगे तो यहाँ पर H plus बराबर कितना हो जाएगा दस की घात माइनस छह। तो यह हो गया, हमें H plus का मान निकल गया। अब H plus ion का मान निकला तो हमें इस फार्मूला में रखना है, तो इस फार्मूला में रख करके हम लोग उसका मान निकाल सकते हैं। तो अब हम लोग ये फार्मूला लगाएंगे, PH मान बराबर minus log H plus ion. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस लाग, यहाँ पर H plus का मान कितना है दस की घात माइनस छह है, तो यहाँ पर हो जाएगा दस की घात माइनस छह। अब यह माइनस छह सामने आएगा, हो जाएगा माइनस गुणे माइनस छः लाग टेन, लाग टेन का वैल्यू वन और यहाँ पर माइनस गुणे माइनस बराबर होता है प्लस, तो यहाँ पर हो जाएगा छह गुणे वन बराबर छह, तो इसका PH मान कितना आ गया छह। तो दोस्तों देखिए कितनी सिंपली से यह निकल गया। तो आप लोग समझ गए, अगर कभी भी OH दिया रहता है तो इस सूत्र का फार्मूला का यूज करके उसका H plus आयन निकाल लेते हैं, फिर इसके बाद उसका यहाँ पर फार्मूले में रख करके PH मान निकाल लेते हैं। तो दोस्तों बस आज का video यहीं तक। I hope अगर video आपको समझ में आया होगा, अगर आप लोग इस video के द्वारा थोड़ा कुछ भी सीखे होंगे तो प्लीज video को लाइक कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों, और इस video को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, जो आपके दोस्त हैं, परिवार में हैं, मित्र में हैं, उन्हें आप लोग ये video साझा कर दीजिए ताकि वे आसानी से PH मान को निकालना सीख सकें। तो दोस्तों बस आज का video यहीं तक, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।